Hello everyone and welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं आपकी सलोनी मिस और आज की क्लास बहुत ही अच्छी होने वाली है। दो दो स्टोरीज हैं आपके लिए मेरे पास। सबसे पहले तो पिछली क्लास में जो मैंने यहाँ पर आपको एक होमवर्क के साथ छोड़ दिया था, क्या था? कार एंड ट्रैक्टर वाला। तो इसके आंसर्स चाहिए मेरे को आपसे। I hope आप लोग सॉल्व करके आए होंगे। और उसके बाद एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है Elephant's weight, इसको आज हमको पढ़ना है। ये जो Elephant's weight टॉपिक है ना, ये स्टोरी दी हुई है आपके class 4th maths magic book में पेज नंबर 140 पर, 140। हम पढ़ रहे हैं आपके class 4 maths से। Chapter का नाम है how heavy how light. कोई चीज कितनी भारी है, कोई चीज कितनी हल्की है, यही है इस Chapter के नाम का मतलब। सो, ये Elephant's weight की कहानी तो बिल्कुल अभी बता दूंगी। बता दूं पिछली क्लास में हमने क्या-क्या पढ़ लिया था। पिछली क्लास में हमने एक ये लाइफ सेविंग, अ, मैंने यहाँ पे एक स्टोरी पढ़ाई थी which is heavier. उसी के साथ हमने देखा था दिनसन वेंट शॉपिंग, दिनसन शॉपिंग पे गया, उसके छोटे भाई ने उसकी जो लिस्ट थी, अ, वहां पे वो हिस्सा फाड़ दिया जो कि जहां पे वेट लिखे हुए थे। तो हमने गैस करके बताया कि कौन सी चीज कितनी ग्राम में या किलोग्राम में उसने खरीदी होंगी। फिर आगे हमने देखा था cat and car and tractor, sorry car and tractor है। सो, इसके मैंने बोला था कि इसको फाइंड आउट करके आना, थोड़ा खुद का जरा दिमाग लगाना कि क्या आंसर्स होंगे। सो, लगाया क्या दिमाग? तो जल्दी से पहले इसका आंसर्स डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि जो प्यारे से बच्चे होमवर्क करके बैठे हैं वो डिजर्व करते हैं कि सही आंसर क्या है ये जानना। और जिन बच्चों ने होमवर्क नहीं किया, बहुत गलत बात है बेटा, शुरू कर दो होमवर्क करना, नहीं तो क्या होगा फिर, नहीं तो पढ़ाई ऐसे ही ऐसे पीछे छूटती जाएगी आपकी। चलिए तो शुरू करते हैं। देखिए क्या लिखा है, Ritu is weighing her toys. Ritu नाम की एक प्यारी सी बच्ची है आपकी ही तरह, और वो अपने टॉयज यानी कि अपने खिलौनों को वजन करना चाह रही है। She wants to know, क्या चाह रही है वो, क्या जानना चाहती है। If her tractor is heavier than her car, वो जानना चाहती है कि उसका जो ट्रैक्टर है वो उसकी कार से भारी है या नहीं। How would you help her to find out quickly? तो हम कैसे उसकी हेल्प कर सकते हैं कि वो जल्दी से पता कर ले कि उसका ट्रैक्टर, खिलौने वाला ट्रैक्टर ज्यादा भारी है या उसकी खिलौने वाली कार ज्यादा भारी है। तो हम बस उसको यही कह सकते हैं कि वही एक बैलेंस ले, एक तरफ ट्रैक्टर रखे, एक तरफ कार रखे, जिस जो हिस्सा नीचे जाएगा वो भारी होगा, जो हिस्सा ऊपर रहेगा वो हल्का होगा। तो हम आंसर कैसे लिखेंगे यहाँ पर? आंसर में हम लिखेंगे This can be done by keeping one of the toys in pen and the other toy in another pen of the balance. कि ये चीज कैसे की जाती है, एक बैलेंस के एक पैन में आप एक खिलौना रखो, उसी बैलेंस के दूसरे पैन में दूसरा खिलौना रखो, फिर उससे हमें पता चल जाएगा कौन सा खिलौना हल्का, कौन सा खिलौना भारी। नेक्स्ट पूछा गया था guess which is the heaviest. बताइए हैवीएस्ट मतलब सबसे ज्यादा भारी कौन होगा? किस किस की बात कर रहे हैं हम? एक रियल कार, बस और ट्रैक्टर की। मतलब यहाँ तो खिलौनों की बात चल रही थी, पर अब रियलिटी में आ जाओ। आपके पापा जिस कार में ऑफिस जाते हैं उस कार की बात चल रही है। बस से अगर आप यहाँ से वहां कहीं ट्रैवल करते हो वो बस की बात चल रही है। और ट्रैक्टर अगर आपने देखा हो कहीं पर फील्ड्स में चलता हुआ, फार्म, फार्म में चलता हुआ, खेतों में, तो हम उस ट्रैक्टर की बात कर रहे हैं। तो एक कार, एक बस और एक ट्रैक्टर में से कौन सी चीज सबसे हैवीएस्ट, सबसे ज्यादा वेट की कौन सी चीज होगी? तो हमने देखा है कार, बस और ट्रैक्टर में सबसे छोटी कार होती है, यानी वो हल्की होगी। उससे थोड़ा बड़ा ट्रैक्टर होता है, यानी कार से ज्यादा भारी थोड़ा ट्रैक्टर होगा। और ट्रैक्टर से भी बड़ी तो होती है बस। बस में तो कितने सारे लोग बैठ जाते हैं। स्कूल बस देखी होगी आपने, कॉलेज बस देखी होगी, उसमें तो बहुत सारे बच्चे एक साथ जाते हैं, यानी वो सबसे बड़ी होती है, सबसे हैवी होती है। तो हमारा आंसर क्या होगा कि हैवीएस्ट, हैवीएस्ट मतलब तीनों में से सबसे ज्यादा भारी कौन है, तो बस हमारा आंसर होगा। आगे पूछा था which is the heaviest thing you have seen. सबसे हैवीएस्ट थिंग आपने जो देखी हो वो बताइए। कुछ और आंसर भी लिख सकते हो। मैंने लिखा है यहाँ रेल इंजन, यानी कि जो रेल गाड़ी होती है, जो ट्रेन होती है, उसका जो इंजन होता है वो बहुत भारी होता होगा। वो तो बहुत ही ज्यादा उसमें मशीन्स भी रहती हैं एंड सो ऑन सारी चीजें। वो इंजन ही तो है जो इतनी बड़ी ट्रेन को खींचता है। और आप इनफैक्ट ट्रेन भी लिख सकते हो कि पूरी, जब इंजन इतना भारी है तो पूरी ट्रेन में तो कितनी लंबी होती है, वो मिला के तो बहुत ही ज्यादा वजन होगा उसका, है ना। सो, क्या है यहाँ पे, कौन सी चीज सबसे भारी? मैंने तो एक रेल इंजन सबसे भारी देखा है। आपने अगर इससे भी कोई भारी चीज देखी हो तो आप बिल्कुल यहाँ पर लिख सकते हैं। इससे कम भारी देखी हो, उससे ज्यादा कुछ भारी देखा ही नहीं आपने, तो आप वो भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। आप लिख सकते हो कि आपने जो बस है वही सबसे ज्यादा भारी देखी है। हो सकता है आपने ट्रेन में अभी तक कभी ट्रैवल ही नहीं किया, पर एटलीस्ट देखी तो होगी ना, तो इस हिसाब से आपको लिखना है, ठीक। तो यहाँ पे हमारे ये सारे क्वेश्चंस हो गए कंप्लीट। अब जल्दी जल्दी हम आ सकते हैं मेरी फेवरेट वाली स्टोरी पर। इस स्टोरी का नाम है elephant's weight. एलिफेंट का मतलब क्या होता है? एलिफेंट मतलब हाथी। यस, हाथी, मेरे साथी को ही अपन एलिफेंट बोलते हैं। सो, वो जो एलिफेंट है उसके वेट की बात चल रही है, यानी वजन की। गलत बात है यार किसी को ऐसा बोलना। अब वो हाथी बहुत मोटू सा होता है तो क्या हम उसके वेट की बात करने लगेंगे?
नहीं नहीं, ये अच्छी ही बात चल रही है एक्चुअली, उसको कोई ये नहीं बोल रहा कि तुम्हारा वेट कितना ज़्यादा है, कितने मोटू हो तुम। एक्चुअली एलिफेंट सबने देखा होगा, एलिफेंट के जो बच्चे होते हैं छोटे छोटे वो तक अच्छे मोटू मोटू से होते हैं। सो जो बड़ा एलिफेंट होता है वो तो बहुत ही बड़े होते हैं। आपने रियल लाइफ में भी देखे होंगे, जिनने रियल लाइफ में नहीं देखे एलिफेंट उन्होंने कहा टीवी में तो देखा ही होगा। बहुत बड़ा एनिमल होता है एलिफेंट और बहुत हैवी भी होता है, उसका वजन बहुत ज़्यादा होता है, है ना। अब आप अपने घर में डॉग पाल लोगे, ठीक है, तो डॉगी को तो डॉग कितना ही बड़ा हो जाए, ज़्यादा से ज़्यादा इतना बड़ा होगा वो हाइट में, तो आप उसको फिर भी आप कैरी कर सकते हो अपने गोद में। पर क्या आप एक बड़े से एलिफेंट को अपनी गोद में उठा पाओगे? गोद में उसका हाथ पाँव हिला तक नहीं पाओगे आप एक जगह से दूसरी जगह, वो इतना हैवी एनिमल होता है। तो क्या है इसके बारे में कहानी, चलिए मेरे साथ रीड करिए फिर अपन समझते हैं। लिखा है, once a king pain in his stomach. एक बार एक किंग यानी कि राजा था, यहाँ देखो ये बैठा हुआ है और वो चिल्ला रहा है आ ऐसे। सो क्यों चिल्ला रहा है वो? क्योंकि एक बार उस राजा के स्टमक यानी कि पेट में बहुत तेज दर्द हुआ, तभी वो बहुत तेज चिल्ला रहा है कि मेरा पेट बहुत तेज दुख रहा है। None of the palace doctors could cure his pain. यानी कि उसका जो पैलेस था, उसका किंग का जो महल था, बहुत बड़ा होगा, बहुत सारे डॉक्टर्स भी होंगे उस महल में तो, पर none of the palace doctor यानी कि उन डॉक्टर में से ऐसा कोई भी डॉक्टर नहीं था जो उसके पेन यानी कि दर्द को क्योर कर पाए, यानी कि सही कर पाए। यानी उसका जो इतना बड़ा पैलेस है, महल है, उसमें ऐसा एक भी डॉक्टर नहीं था जो उसके पेन को, दर्द को पेट के कम कर पाता है ना। इसीलिए वो इतना चिल्ला रहा है। देखो वो क्या बोल रहा है, लिखा हुआ है, oh no I can not bear this pain, यानी कि नो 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 नो, अब मुझसे ये पेन बर्दाश्त नहीं होगा, बहुत तेज पेन हो रहा है, जल्दी से किसी एक अच्छे डॉक्टर को बुलाओ जो मुझे कोई दवाई दे जिससे मेरा पेट का जो दर्द है वो खत्म हो जाए। ऐसा मैं नहीं कह रही, ऐसा ये किंग कह रहा है, ठीक है। अब क्या हुआ आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं अपन। द किंग then said, फिर किंग ने को तो भाई समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूं, सारे डॉक्टर्स देख लिए हमारे महल के, कोई भी हमको सही नहीं कर पा रहा। तो फिर उसने कुछ कहा, क्या कहा, देखो ये पेट पे ही हाथ लगाए हुए है, बहुत तेज दुख रहा है उसका पेट। वो बोलता है king, anyone who cures my pain will get gold equal to the weight of an elephant.
किंग को आया आइडिया, उसने कहा ऐसा करता हूं, लालच देता हूं इन लोगों को, अगर मैं कहूंगा, उसने क्या कहा कि जो भी मेरे पेट के दर्द को सही कर देगा उसको मैं एक हाथी के वजन के बराबर का गोल्ड यानी कि सोना दूंगा। तो सब बड़े खुश हो गए होंगे कि हाथी तो कितना सारा वजन होता है उसमें, और सोना इतना सारा मिल जाएगा हाथी के वजन के बराबर, तो तो जिंदगी भर आराम करना है, कभी काम करना ही नहीं पड़ेगा, है ना, यानी कि फिर तो हमारी लाइफ ऐश में निकलने वाली है। सो ये किंग ने यही सोच के बोला कि सब थोड़ा लालच में आएंगे तो वो ज्यादा कोशिश करेंगे फिर मेरे पेट दर्द सही करने की। तो उसने क्या कहा था कि मैं जो भी मेरे पेट का दर्द सही करेगा उसको मैं एक एलिफेंट यानी कि एक हाथी के का जितना भी वजन होता है उसके बराबर सोना उसको दूंगा, क्योंकि वो मेरा पेट सही कर दे। लिखा, on hearing this doctors from all over the country came. और ये बात सुनकर कहां कहां से डॉक्टर आए, पूरे कंट्री में से जगह जगह से डॉक्टर आने लगे अपने अलग अलग कि अगर हमने सही कर दिया किंग के पेट का दर्द तो हम तो माला माल हो जाएंगे, हमको खूब सारा गोल्ड मिलेगा, है ना। So but only doctor Vedika could cure him. पर क्या हुआ, पूरे देश भर से हर कॉर्नर से लोग आ रहे हैं, डॉक्टर्स आए बहुत सारे महल में, पर कोई उसका दर्द सही नहीं कर पाया एक्सेप्ट डॉक्टर वेदिका। डॉक्टर वेदिका नाम की एक डॉक्टर थी, उन्होंने किंग के पेट का दर्द सही कर दिया, यानी उन्होंने कुछ ऐसी मेडिसिन्स दी होंगी, कुछ ऐसी दवाइयां दी होंगी जिससे उस राजा, उस किंग का स्टमक जो पेन कर रहा था वो ठीक हो गया। सो, अब डॉक्टर वेदिका तो बहुत खुश हो गई होंगी कि अब तो उनको खूब सारा गोल्ड मिलने वाला है। तो फिर क्या हुआ देखो, किंग देखो कितना खुश हो रहा है क्योंकि उसका पेट अब ठीक हो गया है। आपके भी पेट में कभी दर्द होता होगा तो आपको भी लगता होगा कि ओ गॉड अब तो गए हम, और जब पेट दर्द सही हो जाता है तब कितना मजा आने लगता है फिर हमको। सो यहाँ पे यही है, राजा को भी अब बहुत मजा आने लगा। लिखा हो, राजा बोल रहा है, ओ great, my pain has gone, thank you doctor Vedika. राजा ने कहा कहा ओ ग्रेट, ये बहुत अच्छा हुआ ये तो, माय पेन हैज गॉन यानी कि मेरा जो पेन था, दर्द था, गॉन यानी कि चला गया, खत्म हो गया दर्द तो। सो डॉक्टर वेदिका को उसने थैंक यू बोला कि थैंक यू डॉक्टर वेदिका, आपने मेरे पेट का दर्द सही कर दिया। सो देखते हैं डॉक्टर वेदिका, ये जो खड़ी हुई हैं ये हैं डॉक्टर वेदिका, बहुत अच्छी डॉक्टर होंगी, तभी तो जब कोई पेट दर्द ठीक नहीं कर पाया इन्होंने कर दिया। तो डॉक्टर वेदिका क्या कह रही हैं, so can I have my reward now sir.
ओके, डॉक्टर वेदिका भी थोड़ी सी लालच तो है। वो क्या कह रही हैं कि ठीक है सर, आपका पेट दर्द सही हो गया, तो क्या अब मुझे मेरा रिवॉर्ड यानी कि इनाम मिल सकता है? क्या रिवॉर्ड मिलना था? एक हाथी के बराबर गोल्ड। गोल्ड तो थोड़ा सा भी बहुत महंगा होता है और हाथी के बराबर के वजन का गोल्ड मिल जाए तो सोचो कितना सारा गोल्ड होगा, बहुत सारा पैसा आ जाएगा फिर तो। तो देखते हैं फिर किंग ने क्या कहा। उसने किंग ने प्रॉमिस तो किया था कि जो भी मेरे पेट का दर्द सही करेगा मैं उसको हाथी के बराबर वजन का सोना दूंगा, पर क्या फिर उसने दिया? देखते हैं। लिखा हुआ है, but the greedy king didn't want to give her the gold. पर ये जो राजा है वो राजा बनते ही कैसे हैं, क्योंकि बहुत लालची होते हैं, सब जगह का पैसा बस हमारे पास आता चला जाए, मतलब सब ऐसे नहीं होते, पर ये ऐसा ही था, ये अपना पैसा खर्च नहीं करना चाहता था। तो उसने क्या कहा, उसको गोल्ड नहीं देना था, पर अब कुछ तो कहना पड़ेगा डॉक्टर वेदिका से। तो उसने कहा, so he thought of a trick. तो उसने एक ट्रिक निकाली कि ऐसा कुछ हो जाए कि डॉक्टर वेदिका भी नाराज ना हो, सबको ये लगे कि मैं तो गोल्ड देना चाहता था और मेरे को गोल्ड देना भी ना पड़े इतना सारा। तो उसने क्या ट्रिक निकाली, सुनो जरा क्या कह रहा है। वो किंग कह रहा है, ओके, डॉक्टर वेदिका ने कहा था ना कि लाइए अब मेरे को रिवॉर्ड दे दीजिए, तो उसने कहा ओके, हाँ हाँ ठीक है। First find the weight of an elephant. पहले हाथी का वजन तो लेकर आओ कितना है, तब तो जाके मैं तुमको गोल्ड दूंगा उतना। Then I will give you that much gold. यानी किंग ने यही सोचा कि हाथी तो इतना बड़ा होता है, उसका वजन कैसे करा जाएगा, उसका वजन तो कोई नहीं कर सकता। तो उसने क्या कहा कि ठीक है डॉक्टर वेदिका, मैं आपको गोल्ड दे दूंगा जैसे मैंने बोला है, पर आप पहले जाइए और हाथी का कितना वजन है वो मेरे को बताइए, उतना ही गोल्ड मैं तुलवा के आपको दे दूंगा। ये तो बड़ा ही गलत किया उसने, है ना। तो अब देखो डॉक्टर वेदिका फिर तो दुखी हो गई होंगी, देखो वो बिल्कुल सर पकड़ के बैठ गई कि अब मैं क्या करूं। वो पहले खुश होंगी कि हमें खूब सारा सोना मिलेगा। तो देखो लिखा है, Vedika was unhappy when she reached home. Vedika बहुत अनहैप्पी थी, यानी कि खुश नहीं थी, बहुत दुखी थी। कि क्यों दुखी थी? जब वो घर पहुंची तो बहुत दुखी थी। घर में देखो उसकी प्यारी सी एक डॉटर और उसकी कैट भी है। She told her daughter the whole story. Vedika ने अपनी प्यारी सी नन्ही सी ये एक जो बेटी है उसको पूरी कहानी सुनाई कि ऐसा हुआ, किंग ने ऐसा बोला था, तो मैंने कहा कि ठीक है, पेन मैंने सही करा उसका, तब भी अब वो मुझे गोल्ड नहीं दे रहा, वो कह रहा है हाथी का वजन नाप के लाओ। तो वो इसलिए दुखी हो रही थी कि मैं कैसे नापूंगी हाथी का वजन। तो वो देखो वही बोल रही है।
How can I weigh an elephant, मैं एक हाथी को कैसे वजन नाप सकती हूँ? Where I will get such a big balance, इतना बड़ा बैलेंस मुझे कहाँ मिलेगा कि एक तरफ हाथी को रखूं, दूसरी तरफ कुछ वजन रखूं तो दोनों बराबर हो तो पता चले इस वजन के बराबर हाथी का वजन है। इतना बड़ा बैलेंस जिसमें हाथी बन जाए, बैठ जाए और वो टूटे भी ना, ये तो इम्पॉसिबल है, इतना बड़ा बैलेंस तो कहीं नहीं होता। फिर इसीलिए तो वो दुखी है कि अब मैं क्या करूं। तो उसकी डॉटर, डॉटर्स तो वैसे भी सब इंटेलिजेंट स्मार्ट होती ही हैं, तो उसकी डॉटर ने एक आइडिया निकाला। क्या बोला? डोंट वरी माँ, मम्मी आप चिंता मत करिए, आई हैव एन आइडिया, मेरे पास एक आइडिया है। Tell the king to arrange an elephant and a big boat. आप राजा को बोलिए कि एलिफेंट लेकर आ जाए और एक बहुत बड़ी नाव लेकर आ जाए जिसमें वो एलिफेंट बन जाए। ऐसा क्यों किया उसने? नाव से कैसे वेट होगा? पता नहीं यार, अब वो बेटी ने बोला है तो कुछ ना कुछ आइडिया तो उसको आया होगा, चलो फाइंड करते हैं। तो फिलहाल उसने क्या बोला कि आप किंग से बोलो कि जिस हाथी का वजन नापना है वो हाथी लेकर आ जाए और एक बहुत बड़ी बोट यानी कि नाव लेकर आ जाए। ठीक, आगे देखते हैं। फिर है next morning doctor Vedika invited the king near a river. अगली ही सुबह डॉक्टर वेदिका ने किंग को कहाँ इनवाइट किया? नदी के किनारे आने के लिए बोला। The king came with an elephant and a big boat. King जो है वो एक हाथी, ये देखो हाथी दिख रहा है और ये रेड कलर की दिख रही है बहुत बड़ी सी बोट। किंग नदी किनारे आ गया हाथी और बहुत बड़ी बोट को लेकर। अब देखो ये किंग खड़ा है, ये डॉक्टर वेदिका खड़ी है, ये डॉक्टर वेदिका की स्मार्ट डॉटर खड़ी हुई है। तो देखो किंग क्या सोच रहा है। I think she is fool. King कह रहा है मुझे लगता है ये फूल है यानी कि बेवकूफ है, इसको कुछ नहीं आता है। How will she weigh an elephant with a boat. ये एक बोट से इतने बड़े हाथी को कैसे वजन निकालेगी, ये तो पागल ही लड़की है। ऐसा कौन सोच रहा है? किंग सोच रहा है। पर देखते हैं क्या वेदिका की डॉटर ने सच में एलिफेंट का वेट करके दिखाया। देखिए, Vedika's daughter went into the river. अब वेदिका की डॉटर कहाँ चली गई? नदी के अंदर चली गई। उसको तैरना आता होगा, अब ये मत सोचना कि डूब जाएगी, ठीक है। वो नदी के अंदर चली गई। She marked on the boat how much it sank in the water. ठीक है, पहले जब पान, नद, अकेली बोट थी नदी में, तब वो उसने देखा, मार्क कर लिया कि कहाँ पे पानी खत्म हो रहा है, है ना, कहाँ तक बोट में पानी है, यानी कि बोट कितने अंदर तक डूबी हुई है। यहाँ तक पानी है तो ये इस तरीके से निशान लगा दो बोट के ऊपर कि यहाँ तक इसके इस निशान के नीचे नीचे पूरा पानी है, यानी कि यहाँ तक जो बोट है वो पानी में डूबी हुई है, जब उसमें कोई नहीं बैठा है, एलिफेंट अभी नहीं बैठा है, है ना। फिर उसने क्या किया, मार्क कर लिया उसने कि पानी में बोट कितनी डूबी हुई है। Then she asked them to bring the elephant into the boat. फिर उसने बोला कि ठीक है, अब आप हाथी को इस बड़ी सी नाव के अंदर चढ़ा दो। तो अब जब हाथी नाव में बैठा होगा तो वजन बड़ा होगा, तो बोट थोड़ी सी और अंदर चली गई होगी पानी में। ऐसा ही होता है ना, पहले अगर बोट में कुछ नहीं है तो वो ऊपर ऊपर तैरती रहेगी, फिर ज्यादा लोग आप बैठाते जाओगे तो बोट थोड़ी सी नीचे पानी में डूबेगी, हो गई ऐसा। तो the boat sank deeper, तो वो जो अब बोट थी वो थोड़ा सा और नीचे चली गई पानी में, डूबी नहीं, बस थोड़ा सा नीचे गई। So she mark the new water level on the boat. तो फिर अब उसने क्या करा, अब उसने फिर से मार्क करा कि अब कहाँ तक बोट डूब गई है। मैं आपको बताऊं अगर एक छोटे से केस में, जैसे कि ये अपनी रिवर है, ठीक है, इसमें पानी भरा हुआ है, एक सेकेंड, फॉर एग्जाम्पल पहले जो बोट थी वो इस तरीके से थी, ठीक है, और वो कहाँ तक थी, ये बोट है अपनी, अब मैं बना देती हूँ पानी, ठीक है, यहाँ तक पानी में वो बोट, बोट डूबी हुई थी, ये नीचे क्या था, पानी ही पानी था। तो उसने मार्क कर लिया था कि वाटर का लेवल कहाँ है, ये बोट पे उसने ऐसा निशान लगा लिया कि अभी इसके नीचे तक पानी ही पानी है। फिर जब हाथी बैठ गया इस बोट के अंदर, जब हाथी बैठा तो बोट और नीचे को आ गई, बोट नीचे आ गई यानी पानी ऊपर हो गया होगा, बोट अंदर को चली गई पानी के। अब जब बोट अंदर गई पानी के तो वाटर का लेवल ऊपर, थोड़ा पानी और ऊपर हो गया, ऊपर हो गया। तो अब उसने, वेदिका ने फिर ये जो नया वाटर का लेवल था इधर मार्क कर दिया, ठीक है, यानी कि अब वेदिके, वेदिका के पास दो निशान हो गए, एक पहले वाला निशान कि पहले पानी यहाँ तक था और जब हाथी बैठा तो पानी इधर आ गया, बोट और नीचे हो गई। आ गया समझ में? अब क्या हुआ फिर, दोनों तो लेवल मार्क हो गए हैं। इसके बाद now imagine what happened next, यानी कि उनने स्टोरी यहीं खत्म कर दी। अब हमको सोचना है कि इसके बाद क्या हुआ होगा, वेदिका ने ये वाटर लेवल क्यों मार्क करे होंगे। एंड कंप्लीट द स्टोरी, तो उससे हमें स्टोरी कंप्लीट करनी है। Discuss with your friends how Vedika daughter found the weight of an elephant. और हमको अपने फ्रेंड से, घर से, मम्मा पापा से, किसी से भी आप डिस्कस कर सकते हो कि ऐसा क्या हुआ होगा, कैसे वेदिका ने उस एलिफेंट का वजन नापा होगा। तो देखो, शायद आपने साइंस में पढ़ लिया हो कुछ ऐसी चीजें कि हम अगर किसी चीज को पानी में डालते हैं तो पानी थोड़ा सा ऊपर आता है, है ना। भारी चीज डालोगे पानी और ऊपर आ जाएगा, हल्की चीज डालोगे ऊपर ही तैरती रहेगी, ज्यादा डिफरेंस नहीं होगा। पर ये जो बोट का केस था, इसमें क्या हुआ, इसमें हुआ ये कि बोट इतनी आपकी और नीचे डूब गई थी।
है ना, जब एलिफेंट बैठा था, यानी कि पहले बोट का जो लेवल था समझो वो इधर था, फिर वो पानी और ऊपर हो गया, यानी बोट और नीचे गई तो पानी ऊपर की तरफ चढ़ गया, है ना। अगर और नीचे जाएगी बोट तो पानी बोट के अंदर चला जाएगा और बोट डूब जाएगी। ऐसा ही होता है, जितना ज्यादा वजन आप बोट में रखोगे उतना वो पानी में थोड़ा नीचे को होती जाएगी। अगर बोट की कैपेसिटी से ज्यादा वजन रख दिया तो बोट अंदर डूब जाएगी पानी में, है ना। तो हुआ यही कि पहले जब एलिफेंट नहीं था तो पानी सिर्फ यहीं तक था बोट में, अब पानी बोट के इस तरफ आ गया। तो अब वेदिका ने क्या किया होगा, अब उसने कहा होगा कि एलिफेंट को अब हटा लीजिए। जब हटाया होगा पानी फिर से यहीं आ गया होगा। जब उसने एलिफेंट को हटाया होगा पानी फिर से वहीं आ गया। अब देखो उसकी स्मार्टनेस। अब उसने कहा क्योंकि अब वाटर लेवल फिर से यहीं आ गया है तो अब आप एलिफेंट को हटा लिया आपने, तो अब आप गोल्ड डालना शुरू करो बोट के अंदर, यानी कि सोना भरना शुरू करो। आप सोने का कॉइन डालो, जो भी चीजें डालो, अब आप बोट के अंदर तब तक सोना डालते रहो जब तक बोट फिर से इसी मार्ग तक डूब ना जाए। समझे कुछ? यानी कि जितना भी वजन हो एलिफेंट का हमको मतलब नहीं, पर उसके वजन के जितना वजन एलिफेंट का था तो बोट यहाँ तक डूब गई थी वो जब बैठा था, तो उतना ही सोना आप अब उस बोट के अंदर डालो ताकि बोट फिर से यहाँ तक ही डूब जाए। आया समझ में कुछ? तो एलिफेंट का वजन के बराबर सोना डलेगा तभी तो जो बोट है वो यहाँ तक डूबेगी, जो हमने लेवल देखा था जब एलिफेंट बैठा था। तो इस तरीके से क्या हुआ, वेट अलग से हमें नंबर में नापना नहीं पड़ा कि कितने किलो का है एलिफेंट, और हमको क्या मिल गया, उतना सोना भी वेदिका की, वेदिका को मिल गया होगा। तो ये तो उसकी डॉटर बहुत ही ज्यादा स्मार्ट निकली है ना, समझ गए ना आप लोग। तो ये चीज उसने करी और उसकी जो मम्मा साइड थी वो बहुत खुश हो गई होंगी। तो हम आंसर कैसे लिखेंगे, देखो खूब सारा गोल्ड उनको मिल गया, तो हम आंसर लिखेंगे इस तरीके से। The elephant was removed out from the boat after marking the water level on the boat. यानी कि जब बोट पे दोनों पानी के लेवलों को मार्क कर दिया था तो फिर जो एलिफेंट था उसको हटा दिया गया बोट से। Vedika's daughter then requested the king to put the gold on the boat till the water level touched the raised water level marked when the elephant was on the boat. फिर वेदिका की डॉटर ने रिक्वेस्ट करी किंग से, किंग से बोला कि आप जो सोना है वो बोट के अंदर आप डालते जाओ, इतना सोना डालो, जब तक सोना डालते ही रहो डालते ही रहो जब तक जो वाटर लेवल है, पानी का स्तर जो है वो पहले जो हाथी जब बैठा था उस टाइम जब मैंने मार्क करा था वहां तक आ जाए पानी, तब तक आपको बोट में सोना डालना है।
Now king was not left with any alternative. अब किंग ने कहा कि अब तो मेरे पास कोई भी रास्ता नहीं बता, बचा, इसने तो कर ही दिया कमाल, इसने बिना उसका नापे वेट और बिल्कुल सोना भी ले रही है मुझसे, हाथी के वजन के बराबर का ही सोना ले रही है। He had to give the gold as the weight of the elephant to Vedika. तो इस वजह से उसको फिर अब क्योंकि कुछ और रास्ता बचा ही नहीं कि किंग क्या करे, तो उसको एलिफेंट के वजन के बराबर का सोना वेदिका को देना पड़ा। तो ये सब क्यों पॉसिबल हो पाया? वेदिका की डॉटर की वजह से। उसी ने इतना अच्छा आइडिया निकाला कि आप पहले नाव को डालो पानी में और मार्क कर लो कि पानी कहाँ तक आ रहा है बोट पे, है ना। फिर आप हाथी को बिठाओ, फिर पानी जो है वो ऊपर को बढ़ जाएगा क्योंकि नाव अंदर जाएगी पानी के, और फिर मार्क कर लो कि हाथी के बैठने के बाद लेवल कहाँ पे है, तो फिर हाथी को उतार दो। अब दो लेवल हो गए आपके पास कि जब हाथी नहीं बैठा था तब पानी यहाँ तक था और हाथी बैठ गया, अब पानी यहाँ पे आ गया। अब जब हाथी उतर जाएगा तो फिर से बोट ऊपर आ जाएगी, पानी का लेवल फिर से यहीं पहुंच जाएगा। अब आप उसमें इतना सोना डालो, इतना सोना डालो कि उसका इतना वजन हो जाए कि वो फिर से पानी इतने ऊपर तक रेज हो जाए, बोट इतना अंदर चली जाए कि पानी यहाँ तक आ जाए, तो उतना वेट के बराबर हमें सोना मिल जाएगा। बहुत ही अच्छी स्टोरी थी। तो इस तरीके से आप इसको लिख लेना आंसर को। ये हमने पूरी स्टोरी कंप्लीट कर दी। And thanks to Vedika's daughter कि उसकी होशियारी की वजह से, स्मार्टनेस की वजह से वेदिका को उसने जो इतना अच्छा काम किया था, किंग का जो दर्द था पेट का वो सही कर दिया था, तो उसको उसका बहुत अच्छा रिवॉर्ड भी मिल गया। सो ये हमारी elephant's weight की स्टोरी हुई खत्म। इसके बाद क्या दिया हुआ है देखिए, इसके बाद दिया है how much the weight chair weighs, यानी कि चेयर का कितना वजन होगा। चेयर मतलब होता है कुर्सी। अब ये जो टॉपिक दी हुई है ये दिया है आपके class 4th maths magic book में ही पेज नंबर 143 पर। तो इस टॉपिक को मैं अगली क्लास से कंटिन्यू करूंगी क्योंकि आज की क्लास में मैंने बहुत ही शानदार स्टोरी सुनाई है आपको। तो मेरा यही कहना है कि इसको बहुत अच्छे से आंसर को भी लिख लेना, स्टोरी को कंप्लीट करना ज़रूरी है और इसको खुद से एक बार बुक से रीड करके पूरा ट्रांसलेट करना है। जैसे मैं आपको पढ़ाती हूँ ऐसे ही आप भी अपने आप को पढ़ा देना एक बार, सो that सारा अच्छे से आपको याद रहे। सो, यहाँ तक की चीज़ें रिवाइज करके रखिएगा। इसी के साथ साथ आप विजिट कर सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट जो कि है magnet brains डॉट कॉम। वहाँ आपको सभी क्लासेस के नोट्स, वीडियो लेक्चर्स सब कुछ एक प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में अरेंज मिल जाएगा जो आपकी पढ़ाई की जर्नी को और आसान बना देगा। इतना ही नहीं, Magnet Brains के साथ खूब मन लगा के पढ़ते रहिए क्योंकि यही एक ऐसा इतना शानदार एजुकेशनल प्लेटफॉर्म हम आपके लिए लेकर आए हैं जिसमें हम पहले एक दो चैप्टर्स आपको फ्री में पढ़ाने के बाद कंप्लीट कोर्स के लिए आपसे कोई भी फीस डिमांड नहीं करते, कोई पैसा नहीं मांगते हैं हम, बल्कि हम आपको हमारे सारी वीडियो क्लासेस कंप्लीट कोर्स दे रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, ताकि अब आपको भी बहुत अच्छी एजुकेशन, अच्छी क्वालिटी एजुकेशन मिल पाए घर बैठे। तो आप भी उसका फ़ायदा उठाओ और अपने भाई बहन और सीनियर्स जूनियर्स सबको बताइए कि वो भी हमारे साथ पढ़ाई करें। So keep studying. Thank you so much. Bye bye.